तो केसे हैं तो हेलो दोस्तो कल जो मैंने वीडियो बनाया था रेडमे वाइवन और रेडमे फोर के लिए MIUI 10 का स्टेबल अपडेट कब तक आएगा तो दोस्तो आपने बहुत उस वीडियो को लाइक किया और बहुत सारे कमेंट किये तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको सारे डाउट क्लियर कर दूँगा कि किन किन डिवाइस को मिलेगा और कब तक मिलेगा दोस्तो तो वीडियो का एंडिक तक जरूर देखेगा और अगर आप भी मेरे चैनल पे नए है तो चैनल सस्क्राइब कर लिजेगा तो दोस्तो बात करते हैं तो दोस्तो से पहले मैं आपको एक न्यूस पहले बता देना चाहता हूँ कि दोस्तो सामी वाले के लिए एक बहुत बड़ी बैड न्यूस है तो दोस्तो इस साम में आज उस पे वीडियो बनाने वाला हूँ तो दोस्तो वीडियो को जरूर देखेगा क्यों बहुत बैड न्यूज है सामनी यूजर के लिए तो जल्दी से आप देख लिजेगा वीडियो अगर अच्छा लगे तो कमेंट और सस्क्राइब कर लिजेगा मेरे चैनल को तो दोस्तो मैंने बोला था इस फ्राइडे रेड्मी 4 और रेड्मी Y1 को Mio 10 का स्टेबल अपडेट मिल जाएगा तो दोस्तो आपको कुछ बाते जाना जरूरी है इसके बारे में क्योंकि रेड्मी नोट 4 में भी ऐसा ही हुआ था तो रेड्मी 4 और रेड्मी Y1 में भी ऐसा ही होगा दोस्तो तो दोस्तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि रेड्मी Y1 और रेड्मी 4 के लिए स्टेबल अपडेट रोलाउट किया जाएगा इस फ्राइडे लेकिन दोस्तो वो सबको नहीं मिलेगा दोस्तो तो बात करते हूँ किन किन को मिलेगा दोस्तो वो जब रिलीज होगा तो कुछ घंटे के लिए रहेगा मतलब 30% जैसी कंपीट होंगे उनके डिवाइस की इनको M.I.O.10 का स्टेबल अपडेट मिल गया है तो दोस्तो अपना तुरंट क्लोस कर देंगे सर्वर और जो आपको अपडेट दिखेगा कि अपडेट आया था वो तुरंट चला जाएगा कि आपको कोई अपडेट ही नहीं मिला था तो जो पहले यूजर होंगे वो अपडेट कर लेंगे दोस्तो और बाकी के जो है उनको कुछ दिन बाद मिलेगा जब यह confirm हो जाएगा कि MIUI 10 के beta मतलब stable version में कोई भी bug नहीं है तब उनको दे दिया जाएगा MIUI 10 में stable update कुछी दिनों में तो दोस्तों बात करते हैं मेरे बहुत साई subscriber पूछ रहे हैं कि इसमें Oreo update या portrait mode आएगा कि नहीं दोस्तों तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि यह normal सा version है MIUI 10 का जिस पर कोई भी portrait mode या Oreo update या face unlock कुछ भी देखने आपको नहीं मिलेगा दोस्तों बात करते हैं कि यह मैं किस basis पर कह रहा हूँ दोस्तों Redmi Note 4 में भी ऐसा ही हुआ है तो आप जाके check कर सकते हैं कि उसके भी अभी आधे user को अभी तक update 10 ही मिला है बाके बहुत सारे को update मिल चुका है Redmi Note 4 के लिए है और Redmi 5A में भी दोस्तों ऐसा ही हुआ है दोस्तों Redmi 5A में तो manually आपको update करना पड़ेगा तो दोस्तों बात करते हैं यह सारे device को update मिल चुका है आप देख सकते हैं पाउस करके मतलब screenshot लेके देख सकते हैं MI Mix 2, Redmi 8, Redmi 5, Redmi Note 6, Note 5 Pro, S2, Y2, Redmi 6, Redmi 6, Redmi 6A, Redmi 5, Redmi 5A, Poco F1 दोस्तों यह साम में update मिल चुका है MI 10 का stable update पर दोस्तों Redmi 5A और Note 4 में दोस्तों अभी तक 30% को दिया गया है दिमें दिमें वो 40% 50% किया जा रहा है दोस्तों बाकी की बात करते हैं Redmi MI 3, 4 और Redmi Note 3, Redmi Note 3, Redmi 4 Prime और Redmi 3S Prime और 3X दोस्तों आपने देखा होगा इस पर कहीं भी Y1 का नाम नहीं है दोस्तों दोस्तों को मैं बता देता हूँ उसे भी update मिलेगा दोस्तों दिस Friday पर दोस्तों से 30% user के लिए दोस्तों मैं subscriber बोल रहा है कि उसमें से हम आएंगे के नहीं दोस्तों तो दोस्तों उसमें तो आपका luck है कि आप चुने जाते हैं के नहीं दोस्तों यह beta मतलब beta नहीं यह दोस्तों developer program रहता है जो कुछी user को दिया जाता है यह confirm करने के लिए कि कोई bug तो नहीं है दोस्तों आपको वह download करके तुरंट issue यानि कोई भी issue आ रहा तो उसे comment करना होता है MI forum पर या report करना होता है तो दोस्तों वह आपके लिए काम होता है दोस्तों आपके phone के लिए risk को होता है आपको जल्दी update मिल जाता क्योंकि अगर कोई बग आ गया तो दोस्तों आप तो normal people हैं आप कैसे करताएंगे उसे handle तो दोस्तों आपको कमेंट कर दीजे मैं आपके comment का reply करूंगा और दोस्तों हर Sunday में एक QN वीडियो बनाता हूं तो दोस्तों उसमें भी आपका नाम आ सकता है तो जल्दी से जाके comment कर लिजे तो आज के लिए ताही जै हिन जै भारत